सफर के दौरान ट्रेन में बर्थ को लेकर होने वाली असुविधा के चलते भारतिय रेलवे ने कुछ नियम बनाए हैं। ट्रेन में अक्सर मिडिल और लोवर बर्थ में सोने बैठने को लेकर लोगों को परेशानी होती है। यात्रियों द्वारा नियोंगों का पालन नहीं करने पर इसकी शिकायत की जा सकती है। भारत में रेल से रोजाना करोडों लोग सफर करते हैं। हालांकी ट्रेन में यात्रा से जुड़े धेर सारे नियोंगों के बारे में यात्रियों को बहुत कम जानकारी होती है। क्या आप जानते हैं कि रेल में जिस बर्थ पर आप बैठते हैं उससे जुड़े भी नियम होते हैं। कई बार ट्रेन में पसंद के अनुसार बर्थ नहीं मिलती हैं क्योंकि रेलवे के पास सीमिट सीट होती है। कई बार मिडल बर्थ पर सोने को लेकर भी विवाद हो जाता है। ऐसे में यह जानना जरूरी है कि यात्रा के समय किन नियोंगों को पालन करना होगा। ट्रेन से सफर के दौरान अक्सर लोग मिडल बर्थ लेने से बचते हैं क्योंकि लोवर बर्थ पर कई बार यात्री देर रात तक बैठे रहते हैं जिससे मिडल बर्थ वाले यात्री को दिक्कत होती है। इसके अलावा कई बार मिडल बर्थ पर बैठने वाले पैसेंजर ट्रेन चलते ही अपनी बर्थ को खोल लेते हैं और इससे लोवर बर्थ पर बैठे लोगों को परेशानी होती है। सफर के दौरान ट्रेन में बर्थ को लेकर होने वाली इस असुविधा को ध्यान में रखते हुए भारतिय रेलवे ने कुछ नियम बनाए हैं। रेलवे के इन नियमों के मताबिक मीडिल बर्थ वाला यात्री राद 10 बजे से सुबह 6 बजे तक अपनी बर्थ खोल कर सो सकता है। लेकिन यदी यात्री राद 10 बजे से पहले अपनी मीडिल बर्थ खोलता है तो आप उसे ऐसा करने से रोक सकते हैं। ठीक, इसी तरह अगर आपकी मिडल बर्थ है और लोवर बर्थ वाला यात्री आपको बर्थ खोलने से रोकता है, तो आप उसे रेलवे के इस नियम की जानकारी देकर अपनी बर्थ खोल सकते हैं। गौरतलब है कि सुबह 6 बजे के बाद मिडल बर्थ वाले यात्री का अपनी बर्थ को नीचे करना जरूरी है, जिससे लोवर बर्थ पर यात्री बैठ सकें। लोवर बर्थ वाले यात्री को भी उठकर बैठना होगा ऐसा करने से मना करने वाले यात्री को आप रेलवे का य राद 10 बजे के बाद TTE आपको टिकट चेकिंग के लिए परेशान नहीं कर सकता है। कमेंट में जरूर बताएं।